नमस्कार मैं डॉक्टर मुकेश कुमार शर्मा एसुसेट प्रोफिसर इंज लॉजे सम्राठ प्रसिदा चौहन गौर्डमन फॉलिक्स अच्वेर पिछली क्लास में हमने रप्लिकेशन की मशीनरी के बारे में बात की थी उसमें हमने टोपवाइसमरेजिस स्ट्रेंडर बाइंडिग प्रोटीन है लेक listeners इनके बारे में डिसकस कर लिया था और हमने देखा कि pray sorry आपकार करते हैं हमने यह ईह भी देख लिया था कि इंसलिकर ब्लिकेशन है वह माशाची आब DJ में DNA replication के लिए कौन से enzyme responsible होते हैं और क्या उसकी mechanism होती है उसके बारे में हम discuss करेंगे तो सबसे पहली बात हम यह दिर replication का overview देखें बिसीक लिए और में क्या-क्या उसको required होती है क्या-क्या requirement होती है उसमें देखें तो सबसे पहले जो requirement होती है DNA replication में वह होती है deoxyribonucleotides की सबसे पहली बात है दूसरी बात DNA template के या नहीं deoxyribonucleotides जो आपके ribonucleotides हैं उनकी जरुत होगी हमको एक DNA template की जरुत पढ़ेगी जिसके आधार पर जो DNA जो polymerase है यहने DNA polymerase की आवेसकता भी हमें पढ़ेगे कि इस template की आधार पर DNA polymerase enzyme जो इस template में जो nucleotides हैं उनके complementary nucleotides को लेकर जोड़ेगा इस प्रकार से नए DNA synthesis होगा फिर देन इकोलाई में जो DNA polymerase यह बड़ा important enzyme है इकोलाई में पांच प्रकार के अलग-अलग DNA polymerases पाए जाते हैं उनकी बारे में डिसकस आगे करेंगे कि वाके में वो polymerases कि इस तरह के होता है और क्या उनका functions होता है उसके बारे में लोग डिसकस करेंगे आगे तो यदि हम यूकरियोट्स पर देखें यानि मैमल्स में especially तो मैमल्स में भी पांच अलग-अलग प्रकार के DNA polymerases पाए जाते हैं फिर हमें किसके जरुत होगी Primer Primer यानि replication start करने के लिए हमें छोटा एक DNA एक खंड की आवसकता होती है basically वह RNA होता है RNA का खंड होता है जिसके त्री डैस ओचेंड को आपका DNA polymerase extend करता यानि 5-23 डैस करता है तो हमें एक को किसके जरुत है Primer की आवसकता है ठीक है अब यह जो DNA replication होता ना यह बड़ा important होता है ठीक है इसके लिए क्या होता है DNA replication बिल्कुल सई प्रकार से हो उसके लिए एक mechanism भी पाए जाती जिसको हम लोग कोता है प्रूफ रेडिंग में क्या होता है basically कि जो आपका जो DNA replication होता है ना वो कैसा होता है high fidelity वाला DNA replication होता है ठीक है और high fidelity में क्या मतलब क्या है कि लगबग 10 to power 3 त्री निकलोटाइड में 10,000 निकलोटाइड में के वल एक मिस्टेक हो सकती है यह expected है है ना यहनि error rate क्या है one mistake in 10 to power 3 निकलोटाइड ठीक है और जो expected error rate यह है और जो error rate होती है वह क्या होती है one mistake per 10 to power 9 निकलोटाइड जोड़ते है ना तब DNA polymerase से सिर्फ एक ही मिस्टेक होती है और यह क्यों होती है क्योंकि कैसे maintain रती basically है क्योंकि complementary base pairing होती है और जो आपका DNA जो polymerase होता है ना उसमें proof reading mechanism पाई जाती है तो तो complementary base pairing से क्या है A के सामने T ही जोड़ना है ठीक है और T के सामने A ही जोड़ना या C के सामने G जोड़ना या G के सामने C जोड़ना है तो जो proof reading mechanism किसमें पाई जाती है आपकी DNA polymerases में पाई जाती है और यह जो DNA polymerase होता है है basically उसमें तीन प्रकार के catalytic sites होती है तीन प्रकार के कौन सी एक तो होती है आपकी polymerase activity पाई जाती है ठीक है और दो प्रकार की कि इसमें exonuclease activity होती है exonuclease activity यानि nucleotides को तोड़ने की या काटने की activity वो दो प्रकार की होती है जैसे आपको पता है strand है जो दो direction में situated होते हैं एक 5 dash to 3 dash और एक 3 dash to 5 dash यदि 5 dash से यदि nucleotide काटना चालू करें और 3 dash की तरफ आए तो उस activity को हम गता है 5 dash to 3 dash exonuclease activity और यह तो 3 dash से काटना निक्लोटाइट चालू करें और 5 dash की तरफ जाए तो उसको गता हम 3 dash to 5 dash exonuclease activity और यह activity जो है basically जो polymerase activity होती है वह तो क्यों ज़र्री होती है क्योंकि हमको DNA के जो डी रॉक्स सी राइबो निक्लोटाइट होते हैं उनको अना जो हमको add करने के लिए ज़र्ण होती है और exonuclease activity की क्यों ज़र्ण होती है कि जैसे कोई incorrect base जुड़ जाए उसको निकालने के लिए होती है और 5 dash exonuclease activity होती है वो किसके लिए 5 dash to 3 dash 3 dash to 5 dash तो क्या होगा जैसे कोई incorrect base तुड़ेगा 3 dash to 5 dash activity activate हो जाएगी और जो गलत जुड़ावा basis है उसको काड़ देगे और 5 dash to 3 dash exonuclease activity होती है वो बड़ी important होती है वो क्यों important होती है क्योंकि उसके द्वारा necrotides को 5 dash end से remove किया जा सकता है और साथ में एक बड़ा important और है आपको बिल्कुल ध्यान रखना इसको कि क्या करता है इसके द्वारा जो RNA का जो प्राइमर जुड़ा रहता है ना उसको भी remove करने के काम में ली जाती है तो 3 dash to 5 dash exonuclease activity कि इसके लिए जरुड़ी होगी है आपके लिए कि जो incorrect basis जुड़ा हुआ है जिसको हम लोग करते हैं DNA proofreading mechanism उसके लिए जरुड़ी होती है और 5 dash to 3 dash exonuclease activity जरुड़ी होती है आपके primer removal के लिए तो 3 dash 5 dash activity fidelity के लिए और 5 dash to 3 dash activity आपके जरुड़ी होती है किसके लिए primer removal के लिए अब आगे कैसे होती है अपना आगे देखते हैं अब यदि हम लोग DNA polymerase family देखें हम लोग तो जैसे मैंने बताया आपको कि इकुलाई में 5 different different प्रकार के polymerases reported किये गए हैं ठीक है उनम पांच में अपन देखें तो कौन-कौन चे होते हैं एक होता आपका DNA polymerase 1 जो कि जिसका क्या कारी होता है repair तो था replication में important role play करता है फिर polymerase second है वो DNA repair में important role play करता है और यह पता कब लगा 99 में 1999 में क्या हुआ इसका पता लगा कि DNA repair में important role play करता है तीसरा आपको enzyme है DNA polymerase third यह मुख्य DNA replication enzyme होता है तो यह जो DNA polymerase third अना यहीं कि एक important enzyme है जो कि DNA replication में important role play करता है और यह भी ऐसा माना जाता है कि DNA repair में important role play करता है और यह भी है ना जो DNA repair में important play करता है और इसकी discovery in 1999 में हुई और आज तक लगबक 14 different type के DNA polymerases की को report किया जा चुका है कि इसमें eukaryotes में तो eukaryotes में different 14 प्रकार के polymerases को report किया जा चुका है और pro-karyotes में आपके 5 different different प्रकार के polymerases को report किया जा सकता है किया जा चुका है जिनमें आपके DNA polymerase second fourth and fifth यह ना जो आपके केवल DNA repair में involved होते हैं जबकि first repair तता replication में और third again DNA replication enzyme होता है ठीक है तो principle DNA replication enzyme हो तो third है और first enzyme भी replication में important role play करता है तो अभी हम लोग है जो DNA polymerase first or third के structure के बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस slide में हमको यह देख रहा है कि किस प्रकार से Ecolime replication fork बनी वी रतिर किस प्रकार से different different enzymes इसके उपर जुड़ेवे होते हैं कि यह हम देखें तो क्या है basically कि यह देखिया आप यह आपका DNA polymerase third है ठीक है जो कि diimeric form में होता है ठीक है यह आपका leading strand है जिस पर synthesis continuous होता हुआ जा रहा है ठीक है यह आपका lagging strand है यह हो का जाके fragment हो क्या और इदर वी हो का जाके fragment है इनको जोडने का काम कर रहा है आपका ligase यहां polymerase first enzyme जो क्या कर रहा है यह जो आरने प्राइमर है इसको रिमूव करने का खारी है यह कर रहा है और आरने जैसे प्राइमर रिमूव हुआ आपका डीन पालवेदेश फॉस्च एंजाइम नए नुकलिटाइट को जोड़ेगा और गयप को सील कर देगा गैप को सील करने का काम आपका लाइगेज करेगा ठीक है इधर आपकी ये सिंगल स्टेंडिड बाइंडिंग प्रोटिंस इसके उपर बाइंडिड है ठीक है जिसके दो डॉमेन मैंने बताये थे आपको उसके द्वारा जोड़ी रहती है यहां पर आपके हैलिकेज है जो क्य यहां पर जा रहा है यह जो दोनों स्टेंड है न इनके उपर बल लगता वा जा रहा है और उन बलों को रिमूब करने का काम कौन कर रहा आपका तोपोष्मरेज एंडियाने गायरेज इनजाइम तो इस प्रकार से क्या हो रहा है रेप्लिकेशन फॉक आपकी स्थर बूव प्राइमेंज प्राइमर बना डिया चोटे-चोटे बहुत सारे बनाता जाता है यानि हर खंड के पहले एक अनर्ट प्राइमर इसमें बनता है यानि प्राइमेंज आपका प्राइमर का निर्मान कर रहा है जो कि आरने प्राइमर होता है अब हम जो प्राइमरी पॉलिमराइजिंग जिसको आपने फार डिन फॉर्स्ट और सेकंड फॉर्स्ट और थर्ड की स्ट्रक्षर के बारे में लोग पढ़ेंगे अचैन사 सोग की और डिन फॉलिवर फॉर्स्ट ही लेंगे यह एन्जाइम किया बहुत ही है बहुत्त ही तैलैंटेड अन्जाइम है और यह अन्जाइम सबसे पहली बार डिस्कौवर हूँ तैयों सबसे पहला जो इन्जाइम था ओूर डिन سबसे पाल बहु geri जाता है और इसके बहुत सारे functions होते हैं यह सारे जो functions होते हैं इनके अलग-लग domains के द्वारा perform यह होते हैं ठीक है और अलग-लग domains का कैसे पता लगता है ज़िए हम proteolysis करें यानि proteins का breakdown करें उसके द्वारा हम यह पता सलता है कि इसमें दो प्रकार की chains पाए जाती है एक होती है आपकी larger cell और दूसरी आपकी smaller chain उसके बारे में पढ़ रहे हैं आगे तो कैसा है पहला जो DNA polymerase discovered हुआ और इसके proteolysis से दो प्रकार की chains का निर्मान होता है पहले कहा हमने larger cell जिसको हम लोग कहते है clean off fragment यह बड़ा important fragment है basically ठीक है और इसका जो molecular weight होता है और 68 kilo Dalton इसका molecular weight होता है बहुत बार इस जो clean off fragment इसका question आता है बहुत बार MSC में भी आता है और BAC में clean off fragment के बारे में इसमें पूछा जाता है clean off fragment क्या होता है और किस का ये एक किस enzyme का एक important part होता है तो ये जो clean off fragment है ना इसमें क्या होता है इसका जो C terminal है जो कि इसका दो बटावा तीन हिस्सा बनाता है इसके अंदर क्या होता है 5 dash to 3 dash polymerizing activity होती है एक बात दूसरा इसका जो end terminal part है जो कि एक बटावा तीन हिस्सा बनाता है उसमें 3 dash to 5 dash exonuclease activity होती है ठीक है तो जो इसका जो clean off fragment है उसमें polymerizing activity होती है और साथ में 3 dash to 5 dash exonuclease activity होती है यहने क्या हो रहा है यह क्या कर सकता है 3 dash to 5 dash dash के तरफ nucleotides को remove ये कर सकता है जो इसकी smaller जो chain होती है ना यह बड़े important है इसमें जा होता है 5-3--exonuclelic activity पाई जाती है और ये क्या करता है कि ये इसके द्वारा nucleotides को 5-3- direction में remove कर सकता है और ये एक बार में एक nucleotides से ज़्यादा भी remove कर सकता है ठीक है और ये क्या करता है दोनों प्रकार के जो sugar से उनको जो remove कर सकता है यानि deoxy ribose को भी और ribose sugar को भी ठीक है अब जो ribose sugar है ये बड़ी important है जैसे मैंने बताया आपको कि ribose sugar किसमे होती है आपके RNA primer में होती है और primer है जो आपका RNA का बनावा होता है तो उन sugar को remove करने का काम को न करता है आपका DNA pulverase first और उसकी smaller chain है जो उन जो ribose sugar है या प्राइमर है उसको remove करने का काम भी करती है और ये basically कहा active होता है ये active होता है आपके जो strand पर ये को निक लगावा हो जहाँ पर एक 5-dapse phosphate उपस्चित रहे वहाँ पर ये enzyme जुड़ करके और nucleotides को remove करता है ये इसके structure है ठीक है इसमें structure में क्या है आपका कि ये तो polymerase active side से देखिए आप यहाँ पे और यहाँ पे इसकी इस जगह पे 3-dapse exonifluoside activity active होती ठीक है और इसकी जो structure हम यहाँ पे देखें तो ये clean-off fragment है जो की DNA आपने polymerase first से निकाला गया है इसमें इसके आपको structure देख रही है तो आज के लिए हम लोग इतना ही लेंगे आगे का हम लोग आगे की class में discuss करेंगे धन्यवाद हम लोग की डिभा नेग तो ने पारा हैं है एक हम जो आपको अेथर रहें खको हम लोग रहें तो आपको यूखें तो आपको यूझा जगगे हम लोग व उत की समेड़ खन् sutte हम लोग की समें दूदूचे